Class eleventh biology NCERT first chapter living world, जिसका पार्ट थ्री पार्ट थ्री पढ़ा चुके हैं। पार्ट वन टू थ्री तो तीन तीन पार्ट में पढ़ा चुके हैं। आज आज पार्ट फोर आज पार्ट फोर स्टार्ट करने जा रहे हैं। पढ़ेंगे flora fauna category catalogues and manuals monograph के बारे में हम जानेंगे। बाकी बाकी वीडियो पहले जो पढ़ा चुके हैं डाले हुए हैं वो देख लीजिएगा। फिर ये लास्ट वीडियो है, फिर समझ में आएगा। फिर पढ़ने के बाद एनसीईआरटी जरूर पढ़िएगा। एनसीईआरटी का पॉइंट आप लोग हर एक पॉइंट एक एक समझ में आने लगेगा। Flora Flora फ्लोरा जो है इसे प्लांट के बारे में स्टडी करते हैं और फौना एनिमल के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। इसमें इतना ही जानना था। कैटलॉग्स, कैटलॉग्स में क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन प्लांट का और एनिमल्स का अकॉर्डिंग, किसके अकॉर्डिंग, इंडेक्स के, ठीक है। कैटलॉग में इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन जानना है किसका, प्लांट का और एनिमल्स का जो है कैटलॉग किसके, किसके अकॉर्डिंग, इंडेक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। मैनुअल्स, मैनुअल्स क्या है, किसी स्पीसीज का नेम, उसके एरिया, वो कहाँ रहता है, ये जानेंगे मैनुअल्स में, और उसका इंफॉर्मेशन और आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन, वो क्या इंफॉर्मेशन की वो कहाँ रहता है, कौन सा स्पीसीज है, ये जानेंगे और आइडेंटिफिकेशन करेंगे मैनुअल, मैनुअल्स में, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं, मतलब कि उसको बोलते नहीं, मतलब मैनुअल्स में ये सब हम करते हैं। किसी स्पीसीज का मतलब किसी स्पीसीज का नेम, फिर उसका एरिया, वो कहाँ कहाँ गया है, कहाँ रहता है, किस जगह में रहता है, फिर उसका इंफॉर्मेशन और उसका आइडेंटिफिकेशन करेंगे, ठीक है। फिर Monographs, Monographs, Monographs में क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को कंटेन करते हैं किससे, किसी एनी मतलब कोई टैक्सोन से, ठीक है, कोई एक टैक्सोन से इंफॉर्मेशन को क्या करते हैं, कंटेन, उसका कंटेन करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, मोनोग्राफ बोलते हैं, ठीक है। आज का वीडियो ख़त्म, thank you. और प्लीज़ पहले जो डाले हैं वो वीडियो जाके देख लें और उसके बाद एनसीईआरटी बुक पढ़ें, देखिए ज़रूर समझ में आएगा, ठीक है, ठीक, thank you.